हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे रहें। नमस्कार दोस्तों, vijay_dhamaka_Ayurveda के चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बताने वाले हैं इस वीडियो में जिन भाइयों को पथरी की समस्या चल रही है उन लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खा बताने वाले हैं, जो आप घरेलू इलाज करके अपनी पथरी को आसानी से निकाल सकते हैं और अच्छी तरह से वो गल के निकल जाएगा। और यह नुस्खा आजमाया हुआ है और काफ़ी लोगों पे मैं ये नुस्खा देख चुका हूँ, तभी आप लोग के बीच में यह जानकारी शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों मैं जो भी कोई नुस्खा बताता हूँ मैं उस नुस्खे को आजमा के देख लेता हूँ, तभी मैं उसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी देता हूँ, जो लोगों का समय ना बर्बाद हो और अच्छी तरह से उनका इलाज हो जाए। दोस्तों जो नुस्खा के बारे में हम बात कर रहे हैं वह पपीता का पेड़ है और उसके जड़ का इस्तेमाल करना है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, जितना नीचे की तरफ यह जड़ गया है उस जड़ को आपको निकाल के ले जाना है। अगर रोज़ाना आपको ताज़ा जड़ मिल जाता है तो आप लोग ले जाएं प्रतिदिन पाँच ग्राम के मात्रा में, उसको अच्छी तरह से किसी भी पथरीले चीज़ पे पीस कर उसको लें सुबह खाली पेट थोड़ा गुनगुना पानी से, और शाम को खाना खाने के एक घंटे बाद। इसी तरह से आपको पंद्रह या तीस दिन तक इस्तेमाल करना है और आपकी पथरी अच्छी तरह से गल के ख़त्म हो जाएगी। अगर रोज़ाना आपको ताज़ा जड़ नहीं मिल पाता है तो उसको ज़्यादा मात्रा में ले जाएं और अच्छी तरह से उसको धुल कर और छोटा-छोटा टुकड़ा करके उसको अच्छी तरह से धूप दिखाकर अच्छी तरह से सुखवाकर पाउडर बना लें और इसी तरह से लें सुबह खाली पेट पाँच ग्राम के मात्रा में और शाम को खाना खाने के एक घंटे बाद पाँच ग्राम के मात्रा में। आपका एक चम्मच के आसपास में पाँच ग्राम आ जाएगा। इसी तरह से आप लोग सेवन करें। उस इसमें तली भुनी चीज़ें और मीट मछली अंडा का परहेज़ करें। जो आप लोग घर का सादा खाना खाएं और हरी सब्जी खाएं और तेल मसाला बहुत ही कम खाएं और आपका दवा बहुत ही बेहतरीन काम करेगा। और खाने में आप लोग हरे मिर्चे का सेवन करें, क्योंकि हरा मिर्चा जो होता है वो आपके लिए उतना नुकसानदायक नहीं रहता है, उसका मात्रा कम करके इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नुस्खे से दस से पंद्रह एम एल तक की पथरी निकालने का पूरा चांस रहता है। अगर आपका पथरी बीस एम एम तक हो गया है, पच्चीस एम एम तक हो गया है, तो उसके लिए आप करके देखें, अगर फ़ायदा होता है तो आप रिपोर्ट निकलवा के देख लें और इस्तेमाल करें, हो सकता है वो भी पथरी निकल जाए। लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है उस चीज़ को मैं शेयर कर रहा हूँ। प्रयास सबसे बड़ी चीज़ होती है, आप लोग प्रयास करके देखें, हो सकता है बीस एम एम तक की पथरी निकल जाए। जिन भाइयों को पित्त की थैली की पथरी रहती है वह पथरी निकलने के लिए बहुत ही कम चांस रहता है, लेकिन अगर आप लोग इस नुस्खे का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। प्रयास सबसे बड़ी चीज़ है, हो सकता है वो भी पथरी निकल जाए।
अगर पित्त के थैली की पथरी है तो उसमें आप पंद्रह से तीस दिन तक आप चला के देख सकते हैं। अगर आपको फ़ायदा है तो आप लोग आगे चलाइएगा, नहीं फ़ायदा है तो बंद करके और अच्छे सर्जन से अपना इलाज करवा लीजिएगा, क्योंकि पित्त की थैली आसानी से निकल जाता है, इसका ऑपरेशन हो जाता है, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं होता है। जिन भाइयों को पित्त की थैली की पथरी है उस पथरी को ज़्यादा दिन तक रोक के ना रखें, अच्छे सर्जन से मिल के अपना इलाज करवा लें और आपकी समस्या अच्छी तरह से ठीक हो जाएगी। ऑपरेशन द्वारा निकल जाता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आता है कभी। आप लोग इस नुस्खे को ज़रूर आजमाएं और आजमा कर कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट करने से काफ़ी लोग का मदद हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की दी हुई जानकारी आप लोग को ज़रूर पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी वीडियो ऐसा अपलोड होगा आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना था और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।